दोस्तों, हैबिस्कस के फ्लावर्स तो सभी को पसंद आते हैं, फिर वह चाहे देसी वाले हों या हाइब्रिड वाले हों। तो हर घर में हैबिस्कस का पौधा जो है, गुड़हल का पौधा पाया ही जाता है। तो कुछ कारणवश अगर आपके फ्लावर्स की जो कलियाँ हैं आपके प्लांट की वो गिर रही हैं, किस कारण से गिर रही हैं और उसके जो लीफ हैं ये लोग क्यों हो रही हैं, तो यही कुछ कारण आज हम लोग जानेंगे कि आपके प्लांट में जो है लीफ क्यों झड़ रही हैं और लीफ अगर बन रही हैं तो वो खिल क्यों नहीं रही हैं। तो यही सब आज हम लोग वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को फुल वॉच करिएगा और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करिएगा। अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड। तो आइए हम लोग वीडियो को शुरुआत करते हैं कि हमारे जो प्लांट्स हैं किस कारण से हमारे प्लांट की जो कलियां हैं वो गिर जाती हैं और हमारे प्लांट में जो है कलियां खिलती नहीं हैं, तो ऐसा क्या कारण है, यही सब जानते हैं हम लोग आज के वीडियो में। स्वागत है आप सभी का फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि अच्छे ही होंगे, अच्छे से अपनी गार्डनिंग कर रहे होंगे। तो सबसे ज़रूरी बात यह है हमारे habiscusplant के लिए कि हैबिस्कस का जो प्लांट होता है उसे धूप बहुत ही पसंद होती है। तो जितनी ज़्यादा धूप अपने प्लांट्स को आप प्रोवाइड करेंगे उतने ज़्यादा फ्लावर्स जो हैं आपके प्लांट्स में आएंगे। गुड़हल के प्लांट में मिली बग्स का अटैक बहुत ही जल्दी होता है फ्रेंड्स, तो आप प्रॉपर अपने प्लांट्स को रोज़ चेक करते रहिए कि आपके प्लांट में जो है मिली बग का अटैक तो नहीं हुआ है। और मिली बग का अटैक होता है इसमें सबसे ज़्यादा उनकी कलियों पर, तो कलियों में छुप कर बैठ जाते हैं, ब्लैक कलर के इंसेक्ट होते हैं और वाइट रंग की जो मिली बग्स होती हैं तो हमारे कलियों में जो है बैठ जाते हैं। फिर इसी कारण से जो हमारी कलियाँ हैं वो खिल नहीं पाती हैं और वो जो कलियां हैं वो गिर जाती हैं खिलने से पहले ही। तो इसका भी आप प्रॉपर ध्यान रखिए और अपने जो प्लांट्स हैं उन पर नीम ऑयल का स्प्रे जो है करते रहिए ताकि आपके प्लांट्स पर मिलीबग का अटैक ना होने पाए। और अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो मिलीबग इतना ज़्यादा अटैक कर देते हैं कि हमारा पूरा प्लांट ही जो है डेड कर देते हैं। तो यह बात आपको ध्यान रखनी होगी। और अपने जो प्लांटर की मिट्टी है उसको आप वेल ड्रेन ही बनाइए और अपने प्लांट में वाटरिंग का विशेष ध्यान रखिए। ज़्यादा वाटरिंग मत करिए, नमी बनाकर रखिए अपने प्लांट में, भर भर के वाटरिंग मत करिए। जब आपके प्लांट की मिट्टी, प्लांटर की मिट्टी जो है सूख जाए उसके बाद अपने प्लांट में जो है आप वाटरिंग करिए। तो वाटरिंग भी बहुत ध्यान रखनी है, ये नहीं कि रोज़ वाटरिंग करते रह गए और आपके जो प्लांट की मिट्टी है वो हमेशा गीली ही बनी है, तो ऐसा भी नहीं करना है, नमी बनाकर रखनी है अपने प्लांट में। और अगली बात जो आपको ध्यान में रखनी है तो आपको यह रखनी है कि गुड़हल के प्लांट को हमेशा आप स्टैंड के ऊपर रखिए, ज़मीन से थोड़ा ऊपर उठाकर अगर आप अपने प्लांट जो स्टैंड ये प्लांटर है आपका उसको रखेंगे तो जो नीचे से उसकी हीट होती है वो पास होती रहेगी, इससे हमारे प्लांटर में जो है हवा मिलती रहेगी, तो इससे भी फ्लावरिंग पर असर पड़ता है और हमारी कलियां जो हैं खिलती रहती हैं, ताकि गर्मी बहुत पड़ती है और नीचे से हवा पास नहीं होती है। तो इसलिए आप जो गुड़हल के प्लांट्स हैं उनको हमेशा स्टैंड के ऊपर रखिए या फिर किसी ऊंची चीज़ पर रखिए, इससे आपके प्लांटर में जो है हवा पास होती रहे नीचे से और उसमें फ्लावरिंग जो है होती रहे।
और ये है लास्ट tips जो कि अपने प्लांट में आप ज़रूर जो है प्रयोग में करिए। तो आप अपने प्लांटर में जो है डीएपी का प्रयोग ज़्यादा ना करें। अगर आपने महीने में एक बार दे दी तो दे दी, ज़्यादा डीएपी का प्रयोग अपने प्लांटर में हिबिस्कस के ना करें। इसमें आप माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दे सकते हैं, वह जो है फ़ायदेमंद होता है इस प्लांट के लिए। काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स से। अगर उसमें, अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही तो आप ये दे सकते हैं, लेकिन डीएपी के दाने आप कम प्रयोग में करें। और इसमें आप पोटास का प्रयोग ज़्यादा करें, क्योंकि पोटास जो है गुड़हल के प्लांट को पसंद है, तो आप पोटास वाले जो फर्टिलाइज़र हैं उनको आप यूज़ में ले सकते हैं, लेकिन डीएपी का प्रयोग कम करें। तो इन्हीं कुछ बातों का ध्यान अगर आप रखेंगे अपने गुड़हल के प्लांट में तो आपके प्लांट भी जो है भर भर के फ्लावरिंग करेंगे, उनकी कलियां जो हैं गिरेंगी नहीं टाइम से पहले और खिल भी जाएंगी। तो यही कुछ tips जो मैंने आपको शेयर किए हैं कि आप वाटरिंग का ध्यान रखिए, फुल सन में रखिए, मिली बग को चेक करते रहिए, नीम ऑयल का स्प्रे प्रॉपर करते रहिए और अपने प्लांट को थोड़ी ऊंचाई वाली जगह पर रखिए ताकि हवा पास होती रहे। और डीएपी का प्रयोग कम करिए, पोटास की मात्रा वाले जो होते हैं फर्टिलाइज़र उनका यूज़ करिए और फिर देखिएगा आपके प्लांट में में भी जो है खूब सारी फ्लावरिंग होगी, आपकी कलियां जो है झड़ेंगी नहीं। I hope कि मेरी वीडियो के द्वारा आप लोगों को थोड़ी सी थोड़ी सी भी हेल्प मिलेगी।